तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात कर रहे हैं कस्टम फॉर्मेटिंग। हम कस्टम फॉर्मेटिंग आज का हमारा टॉपिक है और कस्टम फॉर्मेटिंग पे हम आपके साथ जिक्र करेंगे। सबसे पहले जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे कोई नंबर लिखा हुआ है और मुझे इस नंबर के आगे या पीछे टेक्स्ट लगाना है, क्योंकि जनरली अगर मैं लिखता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं लिखता हूँ M R P five hundred, तो ये फाइव हंड्रेड शो कर देगा, लेकिन इस पे हम कोई कैलकुलेशन नहीं कर पाएंगे क्योंकि किसी भी मैथमेटिकल कैलकुलेशन टेक्स्ट में नहीं की जा सकती। इसलिए हमें यहाँ शो तो करना है M R P, but actually में नंबर होना चाहिए ताकि इस पे हम कोई कैलकुलेशन कर सके। इसको सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और फॉर्मेट सेल में जाते हैं। फॉर्मेट सेल में जाने के बाद यहाँ कस्टम पे आते हैं और यहाँ हम जीरो देते हैं। उसके बाद यहाँ पे एम आर पी दे देते हैं। क्या दे देते हैं? एम आर पी, और फिर एंटर प्रेस कर देते हैं। तो एंटर प्रेस करते देखिए जो भी नंबर्स थे सारे नंबर्स के आगे एम आर पी लग गया। अब यहाँ ये जानना जरूरी है कि हमने जीरो क्यों लगाया, हमने जीरो क्यों लगाया। देखिए अगर कोई नंबर्स के आगे या पीछे प्रीफिक्स सफिक्स इसको बोलते हैं लगाना चाहते हैं तो आपको इन्वर्टेड कॉमा में वो वर्ड लिखना होगा कस्टम में जाके एम आर पी, जैसे एम आर पी है एम आर पी लिख दिया। अगर मैं इसके आगे या पीछे जीरो ना लगाऊं तो जो two five one two number है वो नहीं शो होगा, जस्ट आपका शो होगा एम आर पी। क्या शो होगा? एम आर पी शो होगा। तो आप क्या कर सकते हैं कि इस पे जाइए और इसके आगे या पीछे आप जीरो लगा दीजिए तो फिर वो नंबर दिखने लगेंगे। तो इसलिए जीरो लगाना जरूरी है। अब जीरो के साथ हम हैश भी लगा सकते हैं, जीरो के जगह पे हैश भी लगा सकते हैं यहाँ पे। तो इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम बात करते हैं विजुअल के बारे में। देखिए अगर कभी भी आप कस्टम फॉर्मेटिंग लगाते हैं इसका मतलब ये नहीं कि आपका चेंज हो गया है क्या वैल्यू। जैसे कि यहाँ हमने छह टाइम जीरो लगा रखा है कस्टम में जाके, छह टाइम जीरो लगा दिया, जिससे क्या हुआ कि जो भी नंबर छह डिजिट से कम है वो आगे जीरो लगा दिया। तो जीरो से विजुअल में लगाया। एक्चुअली में आप देखेंगे जैसे इसकी बात करें तो एक्चुअली में सिर्फ चार सौ बारह ही है, जीरो जीरो चार सौ बारह नहीं है। अगर किसी सेल पे अगर आपको zero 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 one four one two लिखा हुआ मिला तो इन दोनों को अगर आप इक्वल करेंगे, लुकअप करेंगे तो दोनों फॉल्स होगा, तो दोनों देखने में विजुअल में एक जैसे है बट ओरिजिनल नहीं है। और फॉर्मूला हमेशा ओरिजिनलिटी पे काम करता है, ना कि विजुअलिटी पे।
तो फॉर्मूला हमेशा ओरिजिनल वैल्यू पे काम करती है, विजुअल पे नहीं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? तो इसका सोल्यूशन है टेक्स्ट। यहाँ पे टी ए टी टेक्स्ट लिया, इसको सिलेक्ट किया और यहाँ जो है हमने दे दिया डी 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 नहीं zero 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 और फिर यहाँ पे एंटर प्रेस कर दिया। तो देखिए अब जो आएगा वो एक्चुअली में भी और विजुअल में दोनों में चार सौ बारह होगा और इसको आपस में हम इजीली मैच कर सकते हैं। अब बात करते हैं जीरो एंड हैश का फंडा क्या है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे मान लीजिए कि आ, कोई भी आगे फिर फिक्स सफिक्स लगाना है, जैसे मान लीजिए मुझे अमाउंट ही लगाना है, तो हमने कस्टम पे गए और यहाँ जीरो दिया और यहाँ पे अमाउंट कर दिया। तो अब फाइव के पीछे अमाउंट लिखा हुआ आएगा। लेकिन मैं यहाँ पे जीरो दूं या हैश दूं, सिंगल जीरो सिंगल हैश से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिंपल होगा। फर्क कब पड़ेगा? जब मैं डबल जीरो दूंगा। तो मैंने जैसे यहाँ पे जो है डबल जीरो दे दिया तो क्या हुआ, ये आपका जीरो फाइव दिख गया। क्या दिख गया? Zero five. Okay, लेकिन अगर मैं डबल हैश दूंगा तो नहीं दिखेगा। मतलब अगर जीरो ज्यादा टाइम देते हैं तो जितना जीरो डालेंगे उतना डिजिट वो मेंटेन करेगा और यहाँ आप जो है इसका यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर मैंने हैश डाला तो उतना डिजिट मेंटेन नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास कुछ रुपीज और कुछ पैसे हैं, चलिए इसको समझते हैं। मैंने क्या किया, कस्टम पे गया, कस्टम पे यहाँ एक जीरो एक हैश डाला, फिर इन्वर्टेड कॉमा में डाला रुपीज, फिर डॉट जीरो जीरो। देखिए डेसिमल पॉइंट में हमेशा जीरो जीरो यूज कीजिएगा। और यहाँ पे हमने यहाँ लिया पैसे और एंटर प्रेस किए, देखिए फोर्टी फाइव रुपीज और नाइन्टी फाइव पैसा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि हम एक हैश और एक जीरो क्यों लिया। मैं यहाँ पे डबल जीरो भी ले सकता था, जरूर ले सकता था। डबल जीरो लेने पे क्या होगा कि यहाँ देखिए ये आपको दिख रहा है रुपी जीरो पैसा, ये थोड़ा सा और लग रहा है देखने में, ये क्या लग रहा है, थोड़ा सा और लग रहा है। तो चलो ठीक है, हम डबल हैश कर लेते हैं। तो डबल हैश अगर हम करते हैं तो भी प्रॉब्लम होगी।
डबल हैश। तो डबल हैश करने पे प्रॉब्लम क्या होगा कि डबल डिजिट हट गया और जहां पे जीरो था जो सिर्फ पैसे में था वो आगे का जीरो हट गया। इसलिए हमने यहाँ पे एक जीरो और एक हैश डाला, एक जीरो और एक हैश डाला ताकि इस तरह से दिखे। अब बात करते हैं थाउजेंड्स की। जैसे मुझे अमाउंट है और मुझे अमाउंट को थाउजेंड में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करते हैं और जाते हैं कस्टम के अंदर। तो यहाँ पे एक जीरो या एक हैश लगाइए और फिर दीजिए कॉमा, एक जीरो या एक हैश लगाइए और दीजिए कॉमा, फिर इन्वर्टेड कॉमा में हमने के डाल दिया। अब के के जगह पे थाउजेंड में जो भी आप लिखना चाहे वो लिख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आ, अगर हंड्रेड थाउजेंड लिखता हूँ और ऐड करता हूँ तो दिख रहा है ट्वेंटी फाइव, एक्चुअली में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है और यहाँ देखिए ट्वेंटी सिक्स के मुझे यहाँ दिख रहे हैं, ट्वेंटी सिक्स के जो है दिख रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास नंबर्स है, इसको हमने के में कन्वर्ट कर दिया। कैसे किया? सिंपल कस्टम और यहाँ पे एक हैश कॉमा और के लगाना है तो इसमें के लगा दे। इसका यूज हम चार्ट्स वगैरह पे, रिपोर्ट्स वगैरह में ज्यादा करते हैं। तो बोले सर ज्यादा रिपोर्ट्स वगैरह में करते हैं, क्या करते हैं? तो चलिए हम आपको समझाते हैं। जैसे दो नंबर्स है, अब जैसे आप यहाँ पे क्वार्टर वन है हमारे पास और यहाँ पे क्वार्टर टू है। क्वार्टर वन पे मान लीजिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड से फिफ्टी फाइव थाउजेंड का सेल आया है, तो क्वार्टर टू में सिक्सटी फाइव थाउजेंड का सेल आया। ये तो बहुत छोटा अमाउंट है, इसको आप इजीली बता सकते हैं कौन ज्यादा आया कौन कम आया। लेकिन जब ये अमाउंट बहुत बड़ा हो जाता है तो इसको समझना मुश्किल होगा कि कौन ज्यादा कौन कम है। मैथमेटिक्स अच्छी है तो कर लेंगे। अब इसको इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए इसको हम बिलियन में कन्वर्ट करते हैं। कैसे? जीरो पॉइंट जीरो जीरो और यहाँ पे हम डबल कॉमा लगा देते हैं और इसके बाद यहाँ पे बिलियन के लिए दे देते हैं। देखिए forty six forty one billion, तो आप क्लियर पता चल रहा है कि मुझे क्वार्टर वन हमारा सबसे हाईएस्ट सेल है, क्वार्टर टू हमारा कम सेल है, सिंपली पता चल रहा है। तो थाउजेंड्स ऑफ बिलियन में इसको ऐसे कन्वर्ट करते हैं। अब हम बात करते हैं डेट की। देखिए आप अपने डेट का जो फिगर है अपने हिसाब से जैसा मर्जी वैसा चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली तो डेट कुछ इस तरह से होता है। अब इसके ऊपर आप कस्टम में जाएंगे तो ऑलरेडी डेट के बहुत सारे फीचर्स तो हैं ही यहाँ पे, जहां से डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अलग अलग कंट्री, चाइनीज सेलेक्ट हो गया, इंग्लिश, इंग्लिश, तो जो मर्जी यहाँ पे आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा ही डेट दिखेगा। इसके अलावा आप कस्टम पे जाके भी कर सकते हैं, जैसे डी डी जो होता है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिखेगा इसका आउटपुट दिखेगा। तो एक बार डी देंगे तो वन टू थ्री होगा, दो बार डी देंगे तो जीरो वन टू थ्री होगा, तीन बार देंगे तो संडे मंडे फ्राइडे शॉर्ट में आएगा, यहाँ पे दिख रहा होगा। चार बार देंगे तो संडे मंडे फ्राइडे कंप्लीट आएगा, किसमें आएगा, कंप्लीट में आएगा। इस तरह से कॉमा एक एम देंगे तो वन टू थ्री, दो एम देंगे zero one two three, three करेंगे तो जैन फेब एंड फोर करेंगे तो जनवरी फरवरी, और पांच करेंगे तो first letter J F M इस तरह से। और यहाँ पे हम कर देते हैं D D N Y Y, year के लिए वाई वाई है। तो एंटर प्रेस करें तो आपके सामने दिख जाएगा। तो डेट अपने हिसाब से जैसा मर्जी वैसा करना चाह सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि पहले मंथ आए, तो यहाँ पे हमने कर दिया M M M slash D D D D and यहाँ पे डैश वाई वाई। तो जैसा मर्जी करना चाहते कर सकते हैं। D D M M Y Y को जिस अरेंजमेंट में रखेंगे उसी अरेंजमेंट में आएगा। हम टाइम की बात करते हैं, तो टाइम को भी चेंज करने का सिंपल तरीका है कि आप यहाँ कहाँ जाएंगे, कस्टम में जाएंगे और H H M M S H दिख रहा होगा यहाँ पे, H H M M S H, H H जो है आवर को डिनोट करता है, एम एम मिनट को और एस एस सेकेंड को करता है। तो इसी तरह से आप टाइम फॉर्मेट दे सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम कब होती है, जब मेरे पास टाइम हो, जैसे मैं पैंतालीस घंटे तीस मिनट मैंने किसी के डाला हो, अब गलती से जनरल हो गया। अब इसके ऊपर आप जाते हैं और आप जो है डेट के अंदर कोई भी डेट सेलेक्ट करेंगे तो नहीं, टाइम सॉरी टाइम के अंदर तो यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम आ गया। आप यूनाइटेड स्टेट में जब आएंगे तो यूनाइटेड स्टेट के अंदर आपको दिखेगा three thirty seven thirty zero, तो आपको यहाँ पे पैंतालीस घंटे दिखेगा। अदरवाइज आप कस्टम में चले जाए और कस्टम में स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एच को लिखे, नॉर्मल नॉर्मल मत लिखे वरना फिर वो ट्वेंटी फोर आवर के बाद का दिखाए। और यहाँ पे हम करेंगे एम एम, यहाँ पे करेंगे एस एस एंड ओके करते हैं। देखिए पैंतालीस तीस बाईस आपके सामने दिख गया, पैंतालीस तीस बाईस आपके सामने दिख गया।
अब मान लीजिए मुझे किसी के टाइम किसी के टाइम में से सिर्फ आवर अलग करना है, या मान लीजिए टाइम को आवर में कन्वर्ट करना है। जैसे पैंतालीस घंटे तीस मिनट है, मुझे इसको आवर में कन्वर्ट करना है या मिनट में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए टेक्स्ट फॉर्मूला है और इसके अंदर कस्टम फॉर्मेटिंग का आप स्क्वायर ब्रैकेट में एम ले लीजिए मिनट के लिए, एस लीजिए सेकेंड के लिए, एच लीजिए आवर के लिए। एंटर मारते ही ये देखिए मिनट में कन्वर्ट हो गया। तो इस तरह की कस्टम फॉर्मेटिंग का हम इस्तेमाल करते हैं। अब चलिए हम कुछ Tricks आपके सामने देते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक data है और data में कुछ फिगर प्लस में है, कुछ फिगर माइनस है, कुछ जीरो है, कुछ टेक्स्ट है। मुझे क्या करना है कि जो प्लस है उसके आगे लिख के आना चाहिए एम आर पी, जिसके अंदर माइनस है उसके आगे लिखना चाहिए डिस्काउंट, जिसमें जीरो है उसको फिल, और जिसमें नो सेट है उसके जगह पे ब्लैंक, कुछ नहीं लिख के आना चाहिए। तो देखिए कस्टम फॉर्मेटिंग के अंदर जब जाते हैं हम और यहाँ कस्टम के अंदर कुछ भी देते हैं तो क्या होता है, इसके चार इनपुट होते हैं, negative, positive, zero and text. जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया फी और मैं यहाँ जीरो दूंगा तो अभी तो सब पे निगेटिव पॉजिटिव सब पे दिखेगा, लेकिन जैसे हम सेमी कॉलन करेंगे और यहाँ देते हैं डी I discount, तो एक यहाँ पे जीरो माइनस जीरो, तो क्या होगा, जहां भी डिस्काउंट ये होगा माइनस नेगेटिव में होगा वहां डिस्काउंट दिख जाएगा। और यहाँ पे मैंने तीसरा स्थान होता है Free का, जहां भी जीरो होगा वहां Free हो जाएगा, Free शो करेगा। और टेक्स्ट के लिए यहाँ बस स्पेस ओपन क्लोज कर देते हैं तो ब्लैंक दिखेगा, टेक्स्ट नहीं दिखेगा। अब मैं ओके करता हूँ, देखिए इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे टेक्स्ट की बात हुई है तो चलिए एक चीज और करते हैं। क्या है कि यहाँ मेरे पास कंपनी नेम है और मुझे कंपनी नेम को एम स्लैश एस करके कंपनी नेम लिखना पड़ता है। मैं चाहता हूँ कि एम स्लैश एस ऑटोमेटिक आ जाए, तो मैं क्या करूंगा, इसको सिलेक्ट करूंगा, कस्टम में जाऊंगा और यहाँ पे हम एट the rate लगा देंगे। लेकिन पहले क्या करेंगे, एम स्लैश एस, उसके बाद यहाँ एट the rate लगाएंगे। तो इससे क्या होगा कि हम कोई भी टेक्स्ट टाइप करेंगे उसके आगे एम स्लैश एस दिख जाएगा, लेकिन सिर्फ विजुअल, ओरिजिनल नहीं, ओरिजिनल में I P T है। ऐसे मान लीजिए एड्रेस है मेरा, तो हम एड्रेस पे क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे टेक्स्ट में जाते हैं, एट the rate लगाते हैं और उसके बाद इन्वर्टर कोमा में हम दे देते हैं न्यू दिल्ली, जो भी आपका लिखना हो लिख दीजिए।
One one double zero six two. तो अब क्या होगा कि मैं कहीं भी एड्रेस लिखूंगा, सिर्फ हाउस नंबर लिखूंगा, बाकी अपने आप दिख जाएगा। तो इस तरह की चीजें करते हैं। अभी देखिए यहाँ पे मैंने अमाउंट लिखा हुआ है और स्टार है। अब मैं कॉलम को कितना भी बड़ा करूं स्टार ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, और कितना भी छोटा करूं स्टार ऑटोमेटिक घट जाएगा। कैसे किया? तो इसके लिए हम पहले तो अपने नंबर को लिखेंगे टेक्स्ट में, क्योंकि ये टेक्स्ट पे होने वाली चीज है। उसके बाद यहाँ स्टार और at the rate and double star, at the rate और एक स्टार लगाना तो जरूरी है। सेकेंड जो स्टार है कि आप जो शो करना चाहते हो, जैसे मुझे इसमें मान लीजिए हैश शो करना है तो मैंने हैश लगा दिया एंड वो स्टार हैश, तो क्या होगा कि जहां भी होगा वो स्टार ही दिखेगा, हैश नहीं दिखेगा, कुछ इस तरह से। इसका यूज हम पासवर्ड के लिए भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पासवर्ड है, मैं चाहता हूँ कि पासवर्ड को इजीली ना देख पाए, जब तक क्लिक करे मैं इजीली नहीं देख पाए, तो मैंने एरिया को सिलेक्ट कर लिया और इस पे हमने कस्टम पे गए और जस्ट दो बार हमने क्या दे दिया, स्टार दे दिया। अब यहाँ हम कुछ भी टाइप करेंगे तो वो जो है एंटर प्रेस करने के बाद स्टार में कन्वर्ट हो जाएगा, विजुअल नहीं होगा। लेकिन अभी सिर्फ नंबर टेक्स्ट करेंगे तो नहीं, तो टेक्स्ट के लिए कुछ और करना होगा। और ये आपका होमवर्क रहेगा कि आप फाइंड आउट करें कि क्या करें कि टेक्स्ट नंबर कुछ भी लिखें वो स्टार ही विजुअल हो। अब चलिए दूसरी एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। मुझे इस तरह का अटेंडेंस बनाना है। बोले तो इसमें क्या दिक्कत है? देखिए अटेंडेंस का जो data आया हुआ है कुछ इस तरह से आया हुआ है, ठीक है, वो दिख रहा है। अब इसमें जो जीरो है ना वो मतलब ये बायोमेट्रिक बायोमेट्रिक data है कि किसने कितना बार अपना थंब और अपना जो है थंब और या फिर एक्सेस कार्ड यूज किया है। इसको हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद मुझे क्या करना है कि जो नंबर्स है, पॉजिटिव नंबर्स है, वो उनमें पी शो होना चाहिए और जो जीरो है वहां पे शो होना चाहिए ए। तो मैंने यहाँ पे पी लिखा और सेमीकोलन दिया कि पहला पोजीशन पॉजिटिव्स के लिए होता है, फिर ब्लैंक करके हमने यहाँ पे वापस दे दिया, ब्लैंक छोड़ दिया, एक और दिया क्योंकि नेगेटिव तो है नहीं, तो नेगेटिव के लिए हमने ब्लैंक छोड़ दिया। उसके बाद हमने यहाँ पे लिखा ए, और जीरो वगैरह तो है नहीं तो डालने की जरूरत नहीं है। तो एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे कि जहां जहां नंबर था वहां पी हो गया और जहां पे जीरो था वहां पे ए हो गया। तो मैं जीरो को कलर करना चाहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कलर करने के लिए हम क्या करेंगे, एक सेकंड, यहाँ पे हम जाएंगे, हम करेंगे रेड। समझ में आया सर? अब यहाँ पे कंडीशन कंडीशन भी दे सकते हैं, मैं कंडीशनल भी दे सकते हैं, जैसे कि मुझे फिफ्टी परसेंट से ऊपर हो तो रेड करना है या ग्रीन करना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा रेड, रेड में फिर यहाँ पे देते हैं कंडीशन, कंडीशन, और यहाँ पे हम देते हैं is less than hundred, और यहाँ पे सेमी कॉलन देते हैं, और फिर यहाँ देते हैं यहाँ पे ग्रीन।
और यहाँ देते हैं ग्रेटर देन हंड्रेड। इस तरह से कंडीशन लगा सकते हैं, लेकिन कंडीशंस के लिए हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग ज्यादा प्रेफर करते हैं। ठीक है, कंडीशन के लिए हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग ज्यादा प्रेफर करते हैं। तो कस्टम फॉर्मेटिंग में आपने जाना कि अपने हिसाब से फॉर्मेट कैसे किया जाए। अब बात आती है होमवर्क की। तो आपको जो है ये जो दिख रहा है रजिस्टर का जो ये सैंपल दिख रहा है, सेम टिट्टो आपको बनाना है। Excel ये इमेज है, ये क्या है, इमेज है, इसको आपको Excel पे टिट्टो बनाना है। ठीक है, ये फाइल मैं आप लोगों को व्हाट्सएप पे भेज देता हूँ। और आप लोगों की कुछ मेरे से कुछ लोगों ने वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया।